Sushant Singh Rajput के मौत के मामले में हर रोज कुछ ना कुछ नया आता है और कुछ ना कुछ तथ्य सामने आ जाता है। इस बार जो तथ्य सामने आ रहे हैं काफी चौंकाने वाले हैं। आपको पता होगा कि सुशांत सिंह राजपूत अपनी कंपनी वीड रेज रियल्टिक्स और एक इंसाई वेंचर है, उसके जरिए वो सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे थे, कोडिंग पे काम कर रहे थे, एआई बेस्ड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे थे। तो अब इसमें नया चौंकाने वाला तथ्य क्या सामने आया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि Aditya Thakrey जो शिवसेना के लीडर हैं महाराष्ट्र के, उन्होंने एक ट्वीट किया था। उस ट्वीट में जिक्र था कि एक एआई बेस्ड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का वो पायलट प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट करने वाले थे मुंबई में बीएमसी के साथ मिलकर। इस पायलट प्रोजेक्ट में इस सॉफ्टवेयर के जरिए वॉइस सैंपलिंग से कोविड 19 की टेस्टिंग की प्रक्रिया शुरू करने वाले थे वो लार्ज स्केल पे। तो इसमें नया तथ्य और इसमें क्या चौंकाने वाली बात है? तो दोस्तों जब से उन्होंने ट्वीट किया है और उस सॉफ्टवेयर के बारे में बताया है कि इसको पायलट प्रोजेक्ट के जरिए हम बीएमसी के जरिए हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं, तभी से बवाल मच गया है। बवाल ये है कि अगर उनके ट्वीट के सेक्शन में जाएंगे और देखेंगे कमेंट बॉक्स में, सारे कमेंट के नीचे देखेंगे तो सभी लोग ये कह रहे हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है एआई बेस्ड जो है, इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड जो सॉफ्टवेयर है, इसको डेवलप किया था सुशांत सिंह राजपूत ने। और सभी लोग इसमें कह रहे थे कि ये प्रोजेक्ट तो सुशांत सिंह राजपूत का है, ये प्रोजेक्ट तो सुशांत सिंह राजपूत का है, इस पर सुशांत सिंह राजपूत काम कर रहे थे। और बहुत सारे लोग तो ये भी कह रहे हैं कि इसका पेटेंट तो सुशांत सिंह राजपूत ने करवाया था, तो ये Aditya Thakrey के पास कैसे चला आया ये एआई बेस्ड सॉफ्टवेयर। तो एक meena das narayan करके एक journalist हैं, उन्होंने भी Aditya Thakrey को रिप्लाई करते हुए लिखा है कि क्या यह वही प्रोजेक्ट तो नहीं जिसपे सुशांत सिंह राजपूत काम कर रहे थे। जरा गौर कीजिएगा, उन्होंने साफ तौर पे लिखा है कि क्या ये वही प्रोजेक्ट तो नहीं जिसपे सुशांत सिंह राजपूत काम कर रहे थे। और इसमें उन्होंने नरेंद्र मोदी को टैग किया है, अमित शाह को टैग किया है, स्वामी जी को टैग किया है। तो बहुत सारी चीजें जो हैं अब सामने धीरे धीरे आने लगी हैं। और आपको पता होगा कि सुशांत सिंह राजपूत के मौत के बाद यानी 14 जून के बाद एक से दो दिन के ही भीतर सोशल मीडिया में ये खबरें आ गई थी कि सुशांत सिंह राजपूत कोई सॉफ्टवेयर पे, कोई गेम की कोडिंग पे काम कर रहे थे, कोई सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे थे और उस सॉफ्टवेयर की कीमत करोड़ों रुपए में थी, बिकने वाली थी। तो क्या उनके मौत की वजह ये कोडिंग एआई बेस्ड सॉफ्टवेयर तो नहीं है? और मैं बता दूं कि Aditya Thakrey का नाम जो है सु आ, कुछ ही दिनों के बाद लेना चालू हो गया था इसमें कि Aditya Thakrey भी इन्वॉल्व हैं, Aditya Thakrey भी इन्वॉल्व हैं। मैं पर्सनली इस चीज़ को प्रमाणित नहीं कर रहा हूं, मैं वही चीज़ें बता रहा हूं जो सोशल मीडिया में और सारी चीज़ें निकल के सामने आ रही हैं, मैं उसी को मैं आपको बता रहा हूं। ये सारे के सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध हैं, आज आप जाके देख सकते हैं। और रही बात सॉफ्टवेयर की कोडिंग की, तो मैं बता दूं कि सुशांत सिंह राजपूत की एक कंपनी है इंसाई वेंचर, जब वो लॉन्च हुई थी 2018 में, तो उसके जो को फाउंडर थे माथुर जी, उन्होंने कहा था कि आने वाले 2-3 सालों में इसमें 300 करोड़ का इन्वेस्टमेंट का एक प्लान है उनका।
जरा सोचिए 300 करोड़। तो sushant singh rajput ना सिर्फ एक एक्टर थे, वो स्टार्टअप भी करना चाह रहे थे और इसमें उनका बड़ा ब्लूप्रिंट था कि वो कैसे करने वाले थे। वो बिहार के लिए काम करने वाले थे, बिहार के लोगों के लिए काम करने वाले थे, वो शिक्षा और स्वास्थ्य के सेक्टर सेक्टर में काम करने वाले थे, वो सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी पे काम करने वाले थे और जो उनकी कंपनी है इसी चीज़ों पे कंपनी आ, काम कर रही है। इसमें अब शक इस वजह से गहरा रहा है कि जरा देखिए, जब से 14 जून के बाद, यानी कि sushant singh rajput के मरने के बाद, उनकी कंपनी का आईपी एड्रेस लगातार बदला जा रहा है। ये बात मीडिया में आ गई है, ईडी को भी पता चल गया है। और ये कौन कर रहा है? showik chakravarti और reha chakravarti, जिनके पास इस कंपनी का अभी राइट्स है और वो ऑनर है, मतलब पावर उनके पास है अभी इस कंपनी को चलाने की। अब तो ये भी सामने आ रहा है मीडिया में कि इस कंपनी का जो डोमेन नेम है उसको बेचा जा रहा है, सेल पे लगा दिया गया है। और कुछ लोगों की माने तो उनका कहना है कि अगर ऐसा होता है, अगर इस कंपनी को का इंफॉर्मेशन सर्वर से हटा लिया जाता है, सर्वर से डिलीट कर दिया जाता है, सर्वर चेंज कर दिया जाता है, तो सारे जो इन्फॉर्मेशन इस कंपनी का होगा उसको निकाल पाना काफ़ी मुश्किल होगा। तो जरा सोचिए, शक क्यों ना हो आखिर। हम किसी भी व्यक्ति को इसमें सत्यापित नहीं कर रहे हैं कि ये व्यक्ति इसी ने इन्वॉल्व होगा इस चीज में, लेकिन जरा देखिए शक कैसे गहरा जाता है। reha chakravarti कोई बड़ी अभिनेत्री नहीं है, कोई ज़्यादा पैसा उनके पास नहीं है, जो भी कुछ था सुशांत से लिया गया था, और ना तो उनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड है। फिर भी मुंबई की पुलिस उनको बचाने में क्यों लगी है, महाराष्ट्र की सरकार उनको बचाने में क्यों लगी है? और अब यह जो प्रोजेक्ट सामने आया है Aditya Thakrey का एआई बेस्ड कोविड नाइन्टीन के टेस्टिंग का, ये सभी लोग कह रहे हैं कि ये sushant singh rajput का प्रोजेक्ट था और sushant singh rajput ने इसका पेटेंट करवाया था और ये जो सॉफ्टवेयर है वो करोड़ों में बिकने वाली थी। जरा सोच लीजिए, करोड़ों में बिकने वाली थी। उनकी एक कंपनी है जिसमें 300 करोड़ का इन्वेस्टमेंट प्लान बना रखा था उन्होंने आने वाले तीन वर्षों में। तो जरा सोचिए कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है और पर्दे के पीछे बहुत बड़ा चीजें चीजें चल रही हैं, पर्दे के पीछे कुछ ना कुछ चीजें तो चल रही है और कुछ ना कुछ गड़बड़ तो जरूर इसके अंदर है, अन्यथा ऐसी चीजें धीरे धीरे सामने बाहर नहीं निकल के आती। आप हमारे साथ फेसबुक पेज पे भी जुड़ सकते हैं, एक्सप्लेन BaBa. अगर ये यूट्यूब पे देख रहे हैं तो वहाँ भी आप देख सकते हैं और मेरे फेसबुक पेज एक्सप्लेन BaBa पर भी देख सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।